बात करूंगा उच्च के शुकर देव के बारे में जो की आने वाली 15 अप्रैल से 10 मई के बीच में शुकर उच्च के होने जा रहे हैं अपनी मीन राशी यानि के उच्च के राशी में कन्या राशी में शुक्रदेव नीच के रहते हैं और मीन राशी में शुक्रदेव उच्च के रहते हैं हमेशा अंशों का भी चक्र है कि ते अंश के उपर है वो बात दूसरी है आज मैं बताओंगा आपको आने वाला 15 एपरेल से 10 मई का जो समय रहेगा शुक्र देव आपकी राशी में क्या अफ़ल देने जा रही है बड़ा ध्यान से समझना है मैं उन शुक्र देव की बात कर रहा हूँ जो राजनीती के कारक है जो सुंद्रिय के कारक है धन दौलत लक्जरी के कारक है सुंदर जुलरी के कारक है बहुत लग्जरी हाउस के कारक हैं, लग्जरी गाडियों के कारक हैं, एंटर्टैन्मेंट साधन के कारक हैं, मोज मस्ती, लव लाइफ, प्रेम प्यार, संतान, उत्पती, गरब धारन, इन सब में शुक्र का विचार है मैं उन्ही शुक्रदेव की बात कर रहा हूँ जो कि आपको विदेश में भेज सकते हैं, आपकी जिंदगी में चार चांद लगा सकते हैं और चार चांद को उतार भी सकते हैं उन्हीं उच्च के शुकरदेव की बात कर रहा हूँ ये उच्च के शुकरदेव आने वाली 15 एपरैल से 10 मई के बीच में आपकी राशी 12 राशियों में से सबसे जो भाग्यशाली 9 लक्की राशियां हैं मैं उनका राशी फल बताऊंगा ये 9 राशी फल ये वो भाग्यशाली 9 राशियां बताने जा रहा हूँ इनके बारे में अगर आप समझेंगे सोचेंगे तो आपको बड़ी खुशी मिलेगी दोस्तो मैं डॉक्टर नाराइन आचारिया चंडिगड से आप मेरा यूट्यूब चैनल नाराइन एस्ट्रो इंडिया सब्सक्राइब कीजिए या एस्ट्रो फ्रेंड नाराइन नाराइन के नाम से भी आप मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रोज मेरे नए नए वीडियो देख सकते हैं बात करूंगा शुक्रदेव की, शुक्रदेव बहुत सुन्दर चमकी लेग रहे हैं, बहुत पावरफुल है, शुक्राचारी है, मेश राशी से लेकर कि मीन राशी तक बारा राशियों में क्या फल्द रहेगा इसके बारे में बताऊंगा, सबसे पहले जानेंगे सबसे जो नो भाग्याशाली लक्की राशिये हैं भाग्याशाली राशिये हैं किस राशी को क्या फल देंगे सबसे पहले चलते हैं ब्रिखव राशी ब्रिख राशी का स्वामी क्या हुआ शुक्र हुआ ब्रिक राशी का स्वामे शुक्र और शुक्र शुक्र की खुद की राशी है ब्रिक राशी और ब्रिक राशी के कारक शुक्र ग्राय उचके यानि ब्रिक राशी की कुंडली में ब्रिक राशी ब्रिक लगन वाले व्यक्ति इनको ग्यारवे भाव में यानि की बैंकिंग सेक् ब्रक राशी वालों को बहुत ज़्यादा फाइदा मिलेगा specially आपकी विदेश की तरफ जरनी होने की योग बन रही है specially आपकी कुणली के अंदर भाग गया हो दे किस्मत आपकी जागने की योग बन रही है संतान की तरफ से खुशी मिलने की योग बन रही है बरकव राशी वाले व्यक्तियों के घर में नई गाड़ी, नया वाहन और नया घर बढ़ने के योग बनते हैं इसी समय के मद्धे में बहुत खुशी की बात है बात करूंगा मितुन राशी की मितुन राशी वालों का स्वामी बुद्ध होता है और मितुन राशी वालों की कुंडली में या आपकी जो जनम राशी, चंद्र राशी है मितुन राशी वाले व्यक्तियों की कुंडली में दस्वे भाव यानि की बिजनस में करमक्षत्र में करम अक्षत्र बैपार का फादर का पिता का नोकरी का वेवसाय का रेवन्यू का अगर आपको कम्पिटीटिव एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं को आई-एस की त्यारी कर रहे हैं को बड़ा फंड लेके आने की कोशिश कर रहे हैं मितुんだ starshi वालों के सारे काम सीरे चड़ने के योग बन रहे हैं मितुndra 26 वाले व्यक्ति इस समय के अंदर एक नया कारोबारभी शुरू कर सकते हैं नया बैपार भी स्टर्च कर सकते हैं और नया बैपार इस समय के बीच में यदी होता है यानि की पंदरा एपरायल से दस मई के मध्य में यदि होता है तो मान के चलिए इशुर्य कृपा से बहुत ज़्यादा सफलता मिलने के योगर ग्रहे आपको दोनों हातों से अश्वीरवाद देने वाले हैं बात करेंगे करक राशी वालों को करक राशी स्वामी चंद्रमा और करक राशी वालों को नोवे स्थान में भाग्य स्थान पे लक स्थान पे शुक्र देव अपनी उच्च की मीन राशी में आ गई हैं अब उच्च की मीन राशी में शुक्र भाग्य स्थान पे धरम में बढ़ोतरी लेकिन कहीं ने कहीं आपका ध्यान बढ़काएंगे कहीं ने कहीं आपका मन गलत चीजों की तरफ भी ले जा सकते हैं एंटरटेन्मेंट, बोज मस्ती, लव लाइफ हाँ, जब भाग्य घर की शुक्र हैं नौए के करक राशी वालों को विदेश यात्रा 99% करवाने के योग बनते हैं आपको इस समय के मद्यमे करक राशी को स्पेशली जमीन जायदाद में बहुत ज़ादा लाब मिलेगा राजनीती में बहुत ज़ादा लाब मिलेगा बहुत ज़ादा सफलता मिलने के योग बनते हैं करक सिंग कन्या तुला वरिष्चिक धनू मकर कुम्ब मीन नोवे स्थान में भाग्य स्थान पे धर्म की वृद्धी भी करते हैं लेकिन करक राशी वाले व्यक्ति यदि राजनीती में भाग ले रहे हैं पॉल्टिक्स की कुछ प्लैनिंग चल रही है तो जीतने के बहुत ज संपत्य की प्राप्ती के योग बनते हैं बात करेंगे अगली शाली राशी कन्या राशी ए कण्या राशी को कन्या तुला वरिष्चिक धनू मकर कुम्ब मीन यानि कन्या राशी वालों को साथ में स्थान पर यानि पती या पत्नी के स्थान पर आपको बहुत ज़्यादा लाब की प्राप्ति होगी पत्नी के स्थान पर क्या होगा आपको सुन्दर पत्नी मिल सकती है सुन्दर पती मिल सकता है क्योंकि आपकी कुंडली में सब्तम स्थान में शुकर आ रहे हैं और सब्तम स्थान क्या है वेवाहिक जीवन का है और वेवाहिक जिनकी शादी नहीं हो रही जिनके रिस्ते नहीं हो रहे जिन लड़कियों के जिन लड़कों के उनका विवा, आपका विवा, आपका अरिस्ता, इंगेजमेंट भी होने के योग बनते हैं इस्पेशली 15 एपरेल से 10 मई के बीच में जो शुकर का प्रिवर्तन है मीन राशी में ये आपकी राशी को यानि कन्या राशी को स्पेशली लाब देंगे नए कपड़े की प्लैनिंग हो सकती है, नई खरीदारी शॉपिंग बहुत अच्छी हो सकती है तो बहुत कुल मिला करके कन्या राशी के लिए बड़ा अच्छा समय रहेगा अगली भगय शाली टॉप नाइन राशी की बात चल रहे हैं यहां पर अगली सबसे भगय शाली राशी क्या बनती है व्रिश्चिक राशी व्रिश्चिक राशी वाले व्यक्तियों को व्रिश्चिक, धनू, मकर, कुम्ब, मीन यानि पंचम स्थान पंचम स्थान यानि लव लाइफ लव मेरिज अगर आपकी पेंडिंग है आप किसी से प्यार करते हैं तो आपकी लव मेरिज हो सकती है मन की शांती मिलेगी दिमाग तेज होगा संतान पैदा करने वालों को संतान की प्राप्ती होगी जो व्रिष्चिक राशी वाले विक्ति हैं व्रिष्चिक राशी वालों को जब शुक्र देव अपनी व्रिष्चिक धनू मकर कुम्ब मीन पंचम मतलब संतान भाव जब वरिश्चिक राशी का व्यक्ति संतान पैदा करने के बारे में सोचते हैं तो यहाँ पर आपके मन चाही संतान प्राप्ति की योग बनते हैं गरब धारन करना चाहते हैं जो इस्त्री महिला उनको गरब धारन की प्राप्ति होगा कहने का भाव पंचम बुद्धी का, विद्या का, एजुकेशन का, एंटर्टेन्मेंट का, मोज मस्ती का तो जो जो ये सारे सम्मंद हैं आपको वरिष्चिक राशी वालों को सब प्राप्त होगा यहां तक कि वरिष्चिक राशी वाले को बहुत बड़ा लोन भी ले सकते हैं, कर्ज भी ले सकते हैं लेकिन कर्ज मिलेगा किस के लिए, घर बनाने के लिए, प्रॉपर्टी के लिए, गाड़ी के लिए, ग्रिष्टी में कुछ अच्छा करने के लिए तो व्रिश्चिक राशी वालों की चांदी ही चांदी है अगली बात करूंगा दोस्तो धनुराशी वाली क्या बातै 4 घर में क्या बातै आनन्द आ गया राजनीती, धनुराशी वाले वेक्ती अगर आप election में खड़े हुए राजनीती में हैं आपको पता है यह एलेक्षन के दिन भी है राजनीती के दिन भी है इन दिनों में यदि आप राजनीती में प्लाइन करते हैं राजनीती में कोई आप एलेक्षन लड़ रहे हैं कोई आपने वोट लेने हैं पबलिक से तो चोतागर क्या राजनीती का पबलिक का है तो आपको पब्लिक की संबती बहुत मिलेगी, सिंपती बहुत मिलेगी, प्यार बहुत मिलेगा, राजनीती के बड़े-बड़े धुरंदर विद्वानों को आप पटक सकते हैं, धनुराशे वाले व्यक्ति, यानि आपकी विदेश चात्रा चोते घर में जो धनुराशे वाले व्यक्त राशी वाले व्यक्ति के पिता से सम्मंद भी मजबूत होने जा रहे हैं द्रिश्टी का हैं पिता के स्थान पे दस्वे में और बैपार की प्लानिंग भी बन रहे हैं इंकम के साधन भी खुलने जा रहे हैं चोथे घर में शुक्र नया घर भूमी भवन मकान अगर बनाने की प्लानिंग वो बन जाएगी नई गाड़ी लेने की प्लानिंग बन जाएगी ब्रिश्चिक राशी वाले व्यक्ति, माफ कीज़ेगा धनु राशी वाले व्यक्ति, जिदि धनु राशी वाले व्यक्ति का लगन क्या हुआ, धनु राशी का स्वामी और मीन राशी का स्वामी गुरू है, तो कहीं ने कहीं धनु राशी वाला व्यक्ति उच्च के, यानि क कि मीन के शुक्र में सबसे ज्यादा लाब उठाएगा बारा राशियों को या कौन उठा रहा है मीन राशी करें तो आपको धनु राशी वाले वेक्तियों की निए बहुत ही शुब्फल्दाई है कोई चिंता के बात नहीं मोज करें और कुछ बड़ा प्लैन करें बड़ा सो सांजेदारी भाई-बहन, मित्र, सहोदर, सखा इन सब के साथ आपके सम्मंद अच्छे होने जा रहे हैं तीसरे घर में उच्छ के शुक्र क्या बात हो मकरकुम्ब मीन बहुत जादा लाब की प्राप्ति है सांजेदारी पार्टनर्शिप शुरू हो जाएगी नई प्लैन स्टार्ट हो जानी है यहां तक कि अगर आपका कोई विदेश के साथ जुड़ा हुआ कारिया पेंडिंग है इंपोर्ट एक्सपोर्ट की कुछ प्लैनिंग चल रही है तो वह सक्सस हो जाए या आपकी लंबी लंबी जरनी स्टार्ट होने वाले यात्रह बड़ी को शुक्र देओ बहुत शुब फल्दाई रहेंगे भाई बैनों से लाब दिलाएंगे पार्टनर से लाब दिलाएंगे सजावटी समान भी खरीदेंगे घर में ब्याशादी फंक्शन होगा उसके लिए शौपिंग भी करेंगे लगजरी चीजी आने के योग बन करेंगे शुब फल्दाई हमोज किज wrapped करेंगे आन्य में सबसे भाघशाली राशी आ सबसे शान्दार शी कि एक फिर कमब राशी का अ कुम्ब राशी कुम नीन यानी दन्स्थान को सबकने मार्च स्थान भी है लेकिन सेकंड में उच्च के शुक्र कमब राशी वाले मेंति कुम्ब राशी का व्यक्ति उच्के शुक्र का दस मई से पंदरा अपरेल से दस मई तक स्पेशल एनरजी लगाईए आपको सफलता मिलेगी धन मिलेगा रुकावा धन अगर डुबावा रुपया है वो आपका बाहर निकल जाएगा फसावा रुपया कहीं दे रखता वो वापिस आजएगा थोड़े से प्रयास जारी करो मिलना जुलना शुरू कर दो काम हो जाए आपटाइब कर दो कि अपरेगाद के मिरे शुक्र कर देने आपको स्वासतहा बहुत अच्छा कर देगा कुराणि बीमार्या चल नहीं जड़ नहीं । रोग मुक्त कर देंगे स्किन की अलर्जी डिसीज बालों की प्रॉब्लम चल रही थी ठीक होनी शुरू हो जाएगी दवाई नहीं लग रही थी दवाई लगनी शुरू हो जाएगी उच्च के शुकर आपके लगन में आ गई हैं आपको खुश होना चाहिए आपका वैवाहिक जीवन जो टूटने वाला था वो बच जाएगा डिवोर्स के योग चल रहे थी ठीक हो जाएगा मन की शांती मिलेगी आप बहुत सुंदर-सुंदर कपड़े खरिदने जाएगे शॉपिंग बहुत अच्छी होने वाली जाएगे बहान सुख मिलने वाला है वेवाहिक जीवन अच्छा रहेगा लगन में शुक्रदेव हैं तो डिसीजन मैकिंग बन जाएगे बड़े लेवल की डिसीजन मिलेगे आपके जो जो कन्फूजन थी वो सारी दूर हो जाएगे तो कुल मिलाकर के ये नौ भगया-चाली राशियां थी बाकी रहे मेश, सिंग और तुला राशी इन लोगों के लिए थोड़े से शुक्रदेव कहीं ने कहीं खराब है कहीं ने कहीं आपको तंग कर रहे हैं स्वास्त्य को लेकर के इज्जुकेशन को लेख कर के करीक के पर तो तीन राशी वाले वेक्तिसावधांद रहें मेष तुला और सिंह राशी यस तीन राशीं किंष्ट ना आठ वा और बारुवे घर की जब राशी आती तो कहीं ने कहीं स्वास्थय को रोग को रिन को कर्च को बढ़ावा देती है तो बाकी सब नो राशी बहुत भागया चाले राशी आप सब को शुब काम नाइए डॉक्टर नारायन आचारय को आग्या दीजिए हमारे चैनल नारायन एस्ट्रो इंडिया और नारायन नारायन एस्ट्रो फ्रेंड नारायन नारायन को आप सब्सक्राइब कीजिएगा फेस्बुक पे भी आप मुझे फोलो कर सकते हैं और रोजाना हमारे वीडियो पराप्त करने के लिए आप हमें चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको रोज आपकी राशियों की अपडेट मिलती रहे अच्छा लगे तो आप शेयर भी कीजिएगा नमोन अरायन जी, नमोन अरायन जी, नमोन अरायन जी, नमोन अरायन जी